तो एडिशन आप लोगों का कंप्लीट होता है, ठीक है। एडिशन आप लोग समझ गए होंगे। अब एक और कॉन्सेप्ट आप लोगों को छोटा सा बता देता हूँ। जैसे मान लो आप लोगों के पास क्वेश्चन आ जाता है ऐसे थ्री नाइन फोर एट, फिर आ जाती है कोई वैल्यू वन टू टू फोर, और एक वैल्यू आ जाती है एट सेवेंटी एट, एक वैल्यू आ जाती है फाइव थर्टी फोर, ठीक है। अब कॉम्बिनेशन बन रहा है four value plus three value, चार और तीन वैल्यू का कॉम्बिनेशन बन गया। अब हम इसमें क्या करेंगे, क्या हम इसमें ऐसे करना स्टार्ट कर देंगे कि थ्री थाउजेंड लिखेंगे, फिर वन थाउजेंड लिखेंगे, फिर हम एट हंड्रेड लिखेंगे। ऐसा नहीं करना कभी भी, कंफ्यूज हो जाओगे वहाँ पे, ठीक है। जब भी आप लोगों को ऐसी कोई भी वैल्यू आ जाए, मान लो पांच वैल्यू दो की हैं, ठीक है, सॉरी पांच नंबर की दो वैल्यू हैं, चार नंबर की तीन वैल्यू हैं, ठीक है, ऐसे कुछ भी आप लोगों का होता है गैप कि वैल्यू आप लोगों की आगे पीछे है, तो आप लोगों ने क्या करना है, इसके आगे ज़ीरो ज़ीरो पुट कर देना, ठीक है। फिर आप लोग ऐसे नहीं करोगे, थ्री थाउजेंड लिखोगे, वन थाउजेंड लिखोगे, बीच में ज़ीरो लिख दोगे, क्या बनेगा, ये बन जाएगा आप लोगों का फोर थाउजेंड। फिर बेसिक कॉन्सेप्ट वही, नाइन हंड्रेड यहाँ लिख दोगे, टू हंड्रेड यहाँ लिख दोगे, एट हंड्रेड तो आ जाएगा क्योंकि तीन वैल्यू हैं उसके पीछे, एट हंड्रेड यहाँ आएगा, फाइव हंड्रेड यहाँ आ जाएगा। नौ और दो ग्यारह होते हैं आप लोगों के, उनमें आठ करोगे ऐड उन्नीस होते हैं, और उन्नीस और पाँच आप लोगों के बाईस होते हैं, ठीक है। तो ऐसे आप लोगों ने इन क्वेश्चन उन्नीस नहीं चौबीस होते हैं सॉरी, ठीक है। तो आप लोगों ने यहाँ पे ट्वेंटी फोर हंड्रेड लिख देना ऐसे। फिर आप लोगों का बेसिक वही है, चार और दो छः, छः और सात आप लोगों के तेरह, तेरह और पाँच आप लोगों के अट्ठारह, ठीक है। तो इसी के हिसाब से आप लोग इनको सॉल्व करते रहना, ये आप लोगों के ऐसे बन जाएंगे। ओके जी, हो जाएंगे ये क्वेश्चन आप लोगों के, कोई इसमें डाउट तो नहीं होगा आप लोगों का, कर लोगे इनको, ठीक है। Six eight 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 four, okay, सात तीन ग्यारह हो, सात तीन दस, दस दो बारह, बारह और चार सोलह, ठीक है, एक सौ साठ हो जाएगा। उसके बाद आठ और चार बारह, बारह और आठ बीस, बीस और दो, बीस और चार चौबीस, बस जो भी होगा आठ चार पाँच छः सिक्स फाइव एट फोर। ये कंफर्टेबल हो इस मेथड में, कोई डाउट तो नहीं है किसी का, ठीक है जी, कर लोगे ना आप लोग। तो एडिशन मेथड आप लोगों को किसी भी तरह का आ जाए तो अब आप लोगों को करना स्टार्ट करना पड़ेगा, और आप लोग अब करना भी कर सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है। पर ऐसा होता है कि आप लोगों को जैसे चार वैल्यू दे दी जाए, जैसे आप लोगों को लिख दिया गया three five eight six plus two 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 eight, ये लिख लो वैल्यू, और एक लिखो टू ज़ीरो फोर एट लिख लो, ऐसे एक और लिख लो कोई भी मन से, वन फाइव फोर, ठीक है। और चेंज करते हैं अब थोड़ा, प्लस की जगह माइनस लगा देते हैं, ठीक है, माइनस लगा दिया। अब कैसे करेंगे, थ्री थाउजेंड तो वैसे का वैसा ही लिखना पड़ेगा, पहले तो साइड में आ रहा था माइनस, अब बीच में आ गया। अब थोड़ा सा यहाँ पे समझना पड़ेगा, ये तो जिनको मैथ आता है उनके लिए तो कुछ दिक्कत नहीं है, जिनको नहीं आता है उनको थोड़ा सा समझना पड़ेगा बच्चे, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हमें क्या करना पड़ेगा। अब ये दोनों तो ऐड हो जाएंगे इजीली, इसमें कुछ नहीं है, आप इनको ऐड कर लो, इनको माइनस कर दो, या तो आप लोग इन दोनों को माइनस कर दो, ज़ीरो बना दो और इन दोनों को ऐड कर दो, तब भी चार हज़ार आपका बन जाएगा, ठीक है। एक तो ये हो जाएगा टू हंड्रेड, टू थाउजेंड में टू थाउजेंड को लेस कर दो, ज़ीरो बन जाएगी वैल्यू और ये फोर थाउजेंड हो जाएगा। अगर ऐसे नहीं करना है तो माइनस टू थाउजेंड आप लोगों के सामने है, उसमें आप लोग प्लस वन थाउजेंड कर दोगे, तो जिसके आगे बड़ी वैल्यू होती है और प्लस और माइनस आप लोगों का माइनस ही कहलाता है, तो ये कितनी वैल्यू दे देगा आप लोगों को, वन थाउजेंड वैल्यू दे देगा। थ्री थाउजेंड में वन थाउजेंड ऐड करोगे तब भी फोर थाउजेंड आएगा। ये वाली चीज़ समझ आई आप लोगों को बच्चों, जिनका थोड़ा सा मैथ में थोड़ी प्रॉब्लम है, जिन्होंने पढ़ा ही नहीं है दस के दसवीं के बाद, टेंथ के बाद, ये चीज़ दोनों समझ आ गई मेथड जो मैंने यहाँ पे बच्चे अप्लाई किए हैं, ठीक है। ये वाली चीज़ें जो आप लोगों की होंगी यहाँ पे अच्छे रहेगी आपको, जैसे मैं ये वाला थाउजेंड पीछे लगवा रहा हूँ आप लोगों को, नहीं समझ आई, ठीक है बच्चे, कुछ नहीं है आप लोगों को यहाँ पे ना ये दो वैल्यू दे दी गई हैं, एक दे दिया गया है माइनस टू थाउजेंड और एक दे दिया गया है plus two two thousand, sorry one thousand है ना। तो माइनस और प्लस का रूल होता है, प्लस और माइनस करोगे तो आपको आंसर माइनस में आएगा, मतलब माइनस करना पड़ेगा। आप लोग 2000 में 1000 को लेस करोगे तो आप लोगों के पास 1000 ही आएगा, ठीक है। एक तो ये कॉन्सेप्ट हो गया। दूसरा कॉन्सेप्ट ये था आप लोगों का कि मैं इसको ना टच करके ऐसे कर दूं कि बीच में 2000 की आप लोगों की वैल्यू लिखी है, मैं 2000 में से 2000 को ही लेस कर दूं, तब भी मेरे पास ज़ीरो वैल्यू आ जाएगी। थ्री थाउजेंड प्लस वन थाउजेंड आप लोगों का फोर थाउजेंड बन जाएगा। आया बच्चे समझ के नहीं आया?
कोई ना नहीं।
टाइप कर दीजिए तो बेटर रहेगा। कुछ आइडिया मिला मैंने क्या किया? ओके जी, ठीक है। इसके आगे क्या था आप लोगों का?
इसके आगे वैल्यू थी 500 की 200 की और ज़ीरो है आप लोगों का, ज़ीरो का ज़ीरो रहेगा और आप लोगों का 500 की। इन वैल्यू को आप लोगों ने उठाना है, इसकी क्या वैल्यू बनेगी वो हम देखते हैं। अब देखिए 500 की वैल्यू को ले लेते हैं, प्लस 200 ये वाला आ जाएगा, माइनस इसमें से ज़ीरो वैल्यू है तो ये तो ये ज़ीरो ही रहेगी और इसमें आप लोगों ने प्लस करना है 500, तो ये कितना बन जाएगा। यहाँ पे हमें माइनस की वैल्यू का कोई मतलब नहीं है, इन दोनों को ऐड कर दो, पाँच और पाँच दस, दस और दो बारह, तो चार हज़ार प्लस आप लोगों का बारह सौ हो जाएगी यहाँ पे वैल्यू, ठीक है, एक वैल्यू ये बन जाएगी। उसके बाद 80 है, 80 प्लस 20 माइनस 40 और माइनस आप लोगों ने 10 उसमें करने हैं, तो 80 प्लस 20, ठीक है, ऐसे हम बना देते हैं, जिनको नहीं आते समझ उनको दिखा रहा हूँ। 80 प्लस 20, 20 में माइनस आप लोग 40 करोगे, 40 में प्लस आप लोग कर दोगे 10 कर दोगे, ठीक है। तो इसको भी हम लोगों ने सॉल्व करना है तो कैसे करेंगे, तो दोनों ऑप्शन है, आप लोग कोई भी ऐड कर लो तो आप लोग क्वेश्चन इसमें सॉल्व कर दोगे, ठीक है। माइनस के 40 है, यहाँ पे आप लोगों के 10 है, तो 40 में 10 निकालोगे आपके पास 30 आ जाएगा, और यहाँ पे 80 प्लस 20 होते हैं 100, 100 माइनस 30 कितने होंगे 70, तो यहाँ पे आप लोगों की 70 की वैल्यू आ जाएगी। आगे क्या है, छः प्लस आठ, आठ माइनस आठ और चार, तो आठ और आठ आप लोगों के कैंसिल हो जाएंगे क्योंकि आठ और आठ ज़ीरो होते हैं और छः और चार कितने बनाएंगे, दस की वैल्यू बना देंगे। तो आंसर आप लोगों का कुछ इस तरह का बन रहा है, जीरो आठ दो पाँच, पाँच हज़ार दो सौ अस्सी, five thousand two hundred eighty. ठीक है बच्चे, ये आंसर आएगा। सबका आंसर निकल गया, किसी बच्चे को कोई डाउट है इसमें तो बताइए। Five twenty two eight zero, ठीक है। इन क्वेश्चन को अपने आप डालना, प्रैक्टिस करना, आप लोग कर लोगे इसको, ठीक है। अब एक और स्टेप सिखा देता हूँ आप लोगों को। जैसे आप लोगों को सब्सट्रैक्शंस का प्लस का तो सीख लिया, माइनस का भी सीख लीजिए। जैसे एक क्वेश्चन आ जाता है नाइन, ऐसे लिख लो कोई भी वैल्यू टू फोर सिक्स वन लिख लो और यहाँ पे वन फाइव एट थ्री। अब इसको कैसे करना है, सेम मेथड यहाँ पे भी अप्लाई कर दो, साइन को बाद में देखो, पहले वैल्यू लिख दो, टू थाउजेंड की वैल्यू लिख दो, माइनस वन थाउजेंड कर दो। अब प्लस माइनस अगर आप लोगों का माइनस होता है बट माइनस माइनस तो आप लोगों का प्लस होता है, ये रूल याद रखना, माइनस को माइनस करोगे तो ऐड हो जाएगा बट साइन माइनस का रहेगा। इसमें आप लोग माइनस कर दो वैल्यू तो आप लोगों के पास आ जाएगा आंसर जो भी होगा। तो माइनस करेंगे, सॉरी ऐड करेंगे तो ये थ्री थाउजेंड आ जाएगा और माइनस उसमें नौ हज़ार कर दोगे तो आप लोगों के पास छः हज़ार आ जाएगा। ऐसे नहीं करना था तो आप ऐसे कर देते, nine thousand nine hundred nine thousand में से टू हंड्रेड लेस करोगे, और यहाँ पे टू थाउजेंड है ना, टू थाउजेंड लेस करोगे तो आप लोगों के पास सेवन थाउजेंड आ जाएगा और सेवन थाउजेंड में से एक हज़ार आप लेस करोगे तब भी छः हज़ार आएगा, ठीक है। उसके बाद आपका टू फोर सिक्स वन है तो टू फोर सिक्स वन आप लोग सॉरी फोर सिक्स वन है और सेवन सिक्स वन है तो seven hundred minus four hundred प्लस आप माइनस आप लोगों का फाइव हंड्रेड होगा, ठीक है। इन दोनों को ऐड कर दो तब भी आंसर बन जाएगा। तो कितना ऐड करना पड़ेगा, दोनों पाँच और चार नौ होते हैं, तो ये हो जाएगा नौ सौ। नौ सौ में से दो सौ निकाल दो तो आप लोगों का नौ सौ में से सात सौ निकाल दो तो आप लोगों का आंसर आएगा दो सौ। आगे आप लोगों का वही क्वेश्चन है, कितना है, सिक्सटी है, सिक्सटी में सिक्सटी लेस करने पड़ेंगे, ऐड कर दीजिए तो आप लोगों का तब भी आंसर आ जाएगा। आगे है sixty, sixty minus sixty minus eighty, ठीक है, सिक्सटी में सिक्सटी लेस करोगे तो ज़ीरो तो वैल्यू बन गई, तो यहाँ पे आप लोग एट्टी लिख दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे माइनस का साइन चलता रहेगा, यहाँ पे ये प्लस मत कर देना। चार और एक और तीन है, चार माइनस एक माइनस तीन, चार में से एक निकालोगे तीन, तीन माइनस तीन ज़ीरो होता है। तो क्वेश्चन सॉल्व कर दीजिए, जहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, दस में से आठ जाएंगे आप लोगों के दो आ जाएंगे, नौ में से दो जाएंगे तो आप लोगों के सात आ जाएंगे, और पाँच में से छः में से एक, five seven two zero is the right answer. Eight नहीं आएगा बच्चे, फाइव टू एट ज़ीरो गलत हो जाएगा। आइडिया मिला इस क्वेश्चन का कैसे किया मैंने? कुछ भी नहीं है, डरिए मत इन क्वेश्चन को। जब प्रैक्टिस करने बैठोगे एक आध क्वेश्चन गलत करोगे फिर आप लोग सॉल्व करना स्टार्ट करोगे, ठीक है। प्रैक्टिस करना, जिन जिन जितने कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को सिखाए हैं आप एक एक बार प्रैक्टिस करना, नहीं समझ आएंगे आप लोग प्लीज़ मुझे कल बताना कि सर वो वाला रिपीट कर दीजिए। जब तक आप लोगों के खुद क्वेश्चन सॉल्व होने स्टार्ट नहीं होंगे तब तक आप लोग नहीं कर सकते, ठीक है। मैंने आप लोगों को कुछ एक कॉन्सेप्ट बताया था कल कि आप लोगों ने एक से लेकर बीस तक के क्या करने हैं, स्क्वायर रूट याद करने हैं। कर लिए होंगे आप लोगों ने एक से लेकर बीस तक के स्क्वायर रूट, अगर नहीं किए हैं कोई बात नहीं, आप लोगों को मैं अभी विद इन फाइव मिनट एक से लेकर निन्यानवे तक के स्क्वायर रूट याद करवा देता हूँ, ठीक है। एक से लेकर दस तक सबको आते हैं। वन का स्क्वायर, स्क्वायर का मतलब होता है बच्चे ये वाला, वन इंटू वन करोगे तो वन हो जाएगा, टू इंटू टू करोगे तो ये फोर हो जाएगा, ये होगा टू का स्क्वायर। थ्री इंटू थ्री करोगे तो नाइन हो जाएगा, फोर इंटू फोर करोगे तो सिक्सटीन, फाइव का करोगे ट्वेंटी फाइव, सिक्स का करोगे थर्टी सिक्स, सेवन का होता है फोर्टी नाइन, एट का होता है सिक्सटी फोर, नाइन का होता है एट्टी वन और टेन का आप लोगों को पता है वन हंड्रेड। बस ये याद कर लो, क्वेश्चन आप लोगों का हो जाएगा। आप लोग कोई भी वैल्यू उठा लो, आप लोगों ने बस एक मेथड याद रखना है जो आप लोगों के दिमाग में रहना चाहिए। जैसे मान लो मैंने आप लोगों से कह दिया कि 83 का स्क्वायर करके दे दो मुझे। अब आप लोग ऐसे तो नहीं करोगे कि 83 लिखोगे, मल्टीप्लाई 83 करोगे और इसका स्क्वायर रूट मुझे दे दोगे, ऐसे नहीं करना आप लोगों ने कभी भी। कॉन्सेप्ट याद रखना आप लोगों ने एक।
कॉन्सेप्ट आप लोगों का क्या होगा? कॉन्सेप्ट आप लोगों का होगा ये, जैसे मैंने कहा 83, 8 और 3, इसको मान लीजिए ए वैल्यू, इसको मान लीजिए बी वैल्यू, ठीक है। फॉर्मूला क्या है आप लोगों का? ए का स्क्वायर बी का स्क्वायर, बस इनको वैल्यू को पुट करना है, इनको ना माइनस करना ना प्लस करना। फिर इसके नीचे आप लोगों ने क्रॉस का साइन पुट कर देना, ठीक है। फिर आप लोगों ने लिखना है टू ए बी, ठीक है। ऐसे वैल्यू पुट करना सिखा रहा हूँ। एट की वैल्यू, एट का स्क्वायर कितना बताया मैंने? 64। 3 का स्क्वायर कितना होता है? 9। जब भी आप लोगों को सिंगल डिजिट आ जाए उसके आगे ज़ीरो लगा दो, ठीक है। जैसे आप लोगों को वन का वन ही आएगा तो उसके आगे ज़ीरो लगानी पड़ेगी, टू का फोर आएगा ज़ीरो लगानी पड़ेगी, थ्री का नाइन आएगा ज़ीरो लगानी पड़ेगी। जैसे ही फोर का सिक्सटीन आएगा ज़ीरो नहीं लगानी, सिक्सटीन को लिख देना। यहाँ पे आप लोग ज़ीरो लिख दोगे, इसके नीचे क्रॉस कर दोगे, इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करोगे, क्योंकि मैंने क्या कहा two into eight into three, आठ और तीन होते हैं चौबीस, और चौबीस और दो होते हैं अड़तालीस। यहाँ पे आप लोग चार आठ लिखोगे, nine eight eight six. Right answer आप लोगों का ये होगा। आइडिया मिला कुछ, क्या किया मैंने? जी बताइए, जिनको नहीं समझ आया मैं दोबारा भी करवाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है, बट आप लोग इसको पिक कर पाए जो मैंने आप लोगों को करवाया। ये एक क्वेश्चन करोगे आप लोग? 68 का स्क्वायर बताओ मुझे पहले, रिपीट करता हूँ, 68 का स्क्वायर बताओ सबसे पहले। चलो करो आप लोग, फिर मैं रिपीट वालों को रिपीट करवा देता हूँ, ठीक है। जो मैंने मेथड करवाया सिर्फ उसी से कर, उसी से करना, कोई और मेथड मत अप्लाई करना अपना। जो मैं करवाऊंगा मेथड पहले उनको समझिए, उसके बाद आप लोग दूसरों के मेथड को फॉलो करना। अगर मेरे वाला टफ लगेगा तब, ऐसे नहीं करना, ठीक है जी। आंसर अलग अलग आ रहे हैं सभी, कीजिए। फोर फाइव एट फोर, ठीक है जी, ठीक है। देखिए देखिए मैंने क्या कहा, किसका 68 का बता रहा हूँ। अब बच्चे ध्यान से देखना आप लोग भी, जितने भी स्टूडेंट हैं, किसका बोला मैंने 68 का, है ना। ये हो गया ए, ये हो गया वी। मैंने क्या कहा, कर दो ए का स्क्वायर, पहले आप लोगों ने ए का स्क्वायर करना है, फिर बी का स्क्वायर करना है। सिक्स का स्क्वायर कितना होता है थर्टी सिक्स, और एट का स्क्वायर होता है सिक्सटी फोर, ठीक है जी। ऐसे कर दिया, इसके नीचे क्रॉस लगा दिया। फिर आप लोगों ने टू ए बी करना है, ए की वैल्यू सिक्स है, बी की वैल्यू एट है, आठ और छः कितने होते हैं अड़तालीस, ठीक है, अड़तालीस, eighty four, forty eight, multiply two करोगे तो नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। यहाँ पे नाइन्टी सिक्स लिख दो, फोर टू नौ और छः कितने होते हैं? पंद्रह पंद्रह में एक ऐड करोगे सिक्स और एक उधर चल जाएगा। Four six two four is the right answer. जी, जिनको नहीं समझ आया था वो आपको कुछ आइडिया मिला बच्चे इसका? क्या नाम था आपका? आपको आइडिया मिला है यहाँ पे मैंने क्या किया? कुछ डाउट है इसमें? एक बार फिर से बता दीजिए इसको, मैं फिर से करवा दूंगा, ऐसा नहीं है जब तक आप लोगों का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक आगे नहीं बढ़ेंगे। ठीक है, एक और क्वेश्चन करवाऊं। 96 का स्क्वायर रूट बता दीजिए, 96 का स्क्वायर रूट बता दीजिए क्या होता है। Nine two one six, eight two one six, ठीक है चलो देखते हैं किसका सही होगा। ठीक है जी, ओके then करें स्टार्ट, हम पढ़ाते हैं। देखो मैंने क्या कहा, ए का स्क्वायर कर लो, नाइन नाइन का कितने होते हैं? एटी वन होते हैं, सिक्स का कितना होगा? थर्टी सिक्स, तो जीरो लिखने की जरूरत नहीं है, थर्टी सिक्स वैसे ही वैसे लिख दो। आगे क्या बोला मैंने, टू ए बी करना है, नाइन को सिक्स से मल्टीप्लाई और जो बचेगा आप लोगों का उसको टू से मल्टीप्लाई कर देनी। नौ और दो आप सॉरी नाइन को सिक्स के करो या अट्ठारह को नौ को दो से कर लो या नौ को जैसे मर्जी कर लो आप लोगों का, ठीक है। तो अट्ठारह कर लेते हैं, अट्ठारह गुना आप लोगों का छः करेंगे तो आप लोगों के पास आंसर आ जाएगा। या आप लोग अड़तालीस नौ छः कितने होते हैं, चौवन, चौवन और दो करोगे तब भी एक सौ आठ ही आएगा, ठीक है। ऐसे आप लोगों का एक सौ आठ आ जाएगा। सिक्स यहाँ पे आ जाएगा, एक यहाँ पे आएगा, आठ और तीन को ऐड करेंगे वन वन टू हो जाएगा और nine nine two one six is the right answer. ठीक है, आइडिया मिला आप लोगों को ये जो कॉन्सेप्ट है। अब आप लोग एक से लेकर निन्यानवे तक के स्क्वायर रूट निकाल लोगे, इतने भी कर लिए तो आप लोग कर जाओगे पेपर में, इससे बाहर आप लोगों को नहीं आएंगे, ठीक है। अगर वन हंड्रेड से ऊपर आ गए तो भी मैं आप लोगों को करवा दूंगा, पर पहले ये चीज़ कर लीजिए। समझ आया बच्चे? कर सकते हो आप लोग एडिशन मल्टीप्लिकेशन और आप लोग वन से लेकर नाइन्टी नाइन तक के स्क्वायर रूट। प्लीज़ टाइप कर दीजिए यस और नो, थोड़ा सा जल्दी। ओके, अब आप लोगों ने आज क्या करना है, जितना भी मैंने आप लोगों को करवाया है आप लोग उसके दस दस क्वेश्चन बीस बीस क्वेश्चन वो आप पे डिपेंड करता है जितना आप कर सकते हैं वो कर लेना। दस से एक आप लोग इसके स्क्वायर रूट भी कर लेना, ठीक है। ये चीज़ समझ लेना आप लोग, तो फिर आप लोग ये इतना ही करिए। आज का दिन हम इतना ही पढ़ते हैं, कल इससे आगे का पढ़ लेंगे। कोई भी डाउट आएगा बच्चे आप लोग मुझे मैसेज करना।
दो बजे आप लोगों की क्लास होगी, जैसे भी होगी दो बजे होगी, दो दस पे होगी, तो मैं आप लोगों को एक अलर्ट दे दूंगा कि इतने बजे आप लोगों की क्लास है। जो स्टूडेंट कंफर्टेबल होगा अटेंड करने में वो अटेंड कर सकता है, जिसको जिसको थोड़ा बिजी शेड्यूल होगा आप लोगों को बच्चे रिकॉर्डेड बैच मिल, रिकॉर्डेड क्लास मिल जाएगी क्लास के ख़त्म होने के दस मिनट के बाद, ठीक है। और नौ बजे आप लोगों की रीजनिंग की क्लास होगी। आज मैं आप लोगों को रीजनिंग में पाँच नंबर कंफर्म करवा दूंगा शाम तक, ठीक है। तो ये चीज़ समझना, रीजनिंग में सिर्फ एक ही चैप्टर है जिसको आप लोगों को समझने में थोड़ी सी दिक्कत होगी, जो होगा सिलोग्स का। है काफ़ी इजी आप लोगों का, पर वो थोड़ा सा उसको समझना टफ हो जाता है क्योंकि ये चीज़ आप लोगों ने समझी नहीं होगी। मैं डरा नहीं रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि आप लोगों को सिर्फ एक सिलोग्स के ऊपर ज़्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इसके अलावा जो छः या सात चैप्टर हैं वो आप लोग देख देख के ही निकालते जाओगे, ठीक है। ठीक है जी, फिर मिलते हैं आप लोगों के साथ दो बजे की क्लास मैम की होगी। एक्चुअली उनका थोड़ा सा सिलेबस आगे चल रहा है, मेरे हिसाब से उन्होंने टेंस वगैरह करवा दी है, मैं आप लोगों को रिपीट फॉर्म में करवा दूंगा उनको। बट वो जो भी पढ़ाएंगे आप लोग प्लीज़ उनको पढ़ना, अच्छे से समझना, जो भी डाउट होगा उनसे पूछ लेना, मना नहीं करेंगे वो आप लोगों को। फिर उसके बाद मैं एक या दो दिन के अंदर अंदर आप लोगों की इंग्लिश की प्रैक्टिस स्टार्ट करवाऊंगा यहीं पे, ठीक है। तो इंग्लिश की आप लोगों की दो क्लासेज होंगी, एक एक्स्ट्रा होगी, ठीक है जी। कोई डाउट आएगा मैसेज करना मुझे। Thank you so much, have a nice day to all of you.